आप सब लोग आप सब ठीक होंगे आपके पी बहुत ज़दा पूरा नी जाया हैं ताग धब्बे आपके पिंपल्स के निसान है या फिर आपके चैने पर जाधा जुरियों की प्रभल्लम है तो आप उसी दूर करना चाते हैं तो इस रेविडी को ट्राय करना इससे आपके तो इस तरह से बनाना है किस तरह से लगाना है तो चली वीडियो को शुरू कर लेते हैं सबसे पर आपको ऑड़ इसे तरह से अच्छे से भरतffberry करने के बाद पूँचित दहोयी आलो को शीन है हैं दाग धब्बे हैं वो दूर हो जाते हैं साथ में हमारे कलर को फेर बनाने में बहुत अच्छी एल्प करता है तो यहां पर दो तीन चमच आपको आलू का जूस लेना है आलू का रस जो है निकालने की बाद थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है जब थोड नीचे जो वाइट रह जाता है आपको उसी को यूज करना है आलू का जो पानी है उपर का उसे निकाल के साइड में करना है और नीचे का इस तरह से रखना है इसके अंदर जो हम जितने भी इंग्रीडेंट्स में लाएंगे वह मारे चेरे के लिए बहुत ज़दा फाइद जाते हैं जो संत्रे आते हैं उनके चिलकों को पाउडर बना के तियार करना है और यह मारे चेरे के लिए बहुत ज़दा अच्छा होता है मैंने इसे घर पे बनाया है आप चाहिए तो इसे ओन लाइन भी खरीद ले और आपको लेना है एक चमच ओरेंज बिल पाउडर उस साथ मैं हमारे कलर को फेर बनाने में अच्छी एल्प करता है और हमारे चेरे पे फेसल जैसा ग्लो भी आता है तो एक चमच मैंने आपे मुलताने मिटी लिया है अब यहापे मैं ले रही हूँ थोड़ा सा शायद शायद जो है मारे चेरे के लिए बहुत ज़दा अच्छा ले रहे हैं अब लास्ट प्रीक्ट दूढ़ी आ देचा दूढ़ सब्सक्राइब रहती है слово कि ऎलता है कि यहां पर दो चमच के करीं का दो दूढ़ा होता है तो करो आपको कम लगे तो थोड़ा और ले सकते हैं थोड़ा थोड़ा फिर आपको इसके अंदर चैनल करद आलना ए सिरीने दूर सोथती जीलुव और अंदर दूरना वाली है आपके चैनल posterior चैनल के सथिल, आपके dimilieip अजये चाहिता स्थ सब को अच्छे से mix कर लिया है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से face pack बनाना है ना पतला करना है ना ही काड़ा बनाना है आपको इसे हपते में कम से कम तीन वार use करना है अगर अच्छा result चाहिए तो आपको अपते में तीन वार लगाना है और इसे लगाने से आप देखेंग ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो प्लोड करूँ उसे आप सबसे पहले देख पाएं तो चलिए इसे लगा लेते हैं तो आपको क्या करना है इस फेस पेक को पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लेना है इससे आपके चेहरे पे एक तो ग्लो आएगा साथ में आपकी स्किन जो है ना बहुत अच्छी हो जाएगी आपके चेहरे पे जितने भी दाग धबेज, हाई या जूरिया है वो सब ठीक होने वाली है अच्छे से पूरे चेहरे पे आपको इसे लगा लेना है लगाने के बाद आपको इसे छोड़ देना है कम से कम 15 मिनट के लिए या फिर आप चाहें तो 20 मिनट भी रख सकते हैं इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं रखना है उसके बाद अपने चेहरे को धो लेना है ठंडे पानी से ठंडी पाने से अपने चाहरे को दोने की बाद आप देख सकते हैं मेरे चाहरे पी कितना अच्छा गलो आया है मेरी सकिन बहुत अच्छी है हो जूप तो काफी अच्छी remedy है और फेस को वोष करने के बाद आपकोoooo नहीं तो इसकी पूली सी भी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा चैनल पे नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलतें नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई